आज हम देखेंगे वक्र के उदाहरण। नीचे दी गई आकृति में एक राज्य के अभ्यंतर यानी इंटीरियर, परिसीमा यानी बाउंड्री और बहिर्भाग यानी एक्सटीरियर को दर्शाया गया है। अगर बिंदु ए, बी और सी शत्रुओं की स्थिति यानी पोजीशन दर्शाते होंगे तो आकृति को देखकर याद कीजिए वे राज्य के कौन से भाग में स्थित हैं। आकृति एक बंद वक्र यानी closed curve है। बंद वक्र के अंदर का भाग कहलाता है वक्र का अभ्यंतर, वक्र के बाहर का भाग कहलाता है वक्र का बहिर्भाग और वक्र का भाग कहलाता है वक्र की परिसीमा। इस तरह से हम कह सकते हैं कि बिंदु ए वक्र की परिसीमा पर है, बिंदु बी वक्र के बहिर्भाग में है और बिंदु सी वक्र के अभ्यंतर में है। इस तरह से हम कह सकते हैं कि शत्रु ए की स्थिति राज्य के परिसीमा पर है, शत्रु बी की स्थिति राज्य के बहिर्भाग में है और शत्रु सी की स्थिति राज्य के अभ्यंतर में है। अगला उदाहरण, नीचे दिए हुए वक्रों को खुली वक्र यानी open curve या बंद वक्र के रूप में वर्गीकृत कीजिए। दर्शाई गई आकृति एक बंद वक्र है क्योंकि इसके सिरे मिले हुए हैं। ऐसी वक्र जिसके सिरे मिले हुए होते हैं एक बंद वक्र कहलाती है। यह एक खुली वक्र है क्योंकि इसके सिरे मिले हुए नहीं हैं। ऐसी वक्र जिसके सिरे मिले हुए नहीं होते एक खुली वक्र कहलाती है। यह बंद वक्र है क्योंकि इसके सिरे मिले हुए हैं। यह खुली वक्र है क्योंकि इसके सिरे मिले हुए नहीं हैं। अगला उदाहरण, निम्नलिखित स्थितियों के लिए वक्र बनाएं। ए, एक सरल वक्र जो बंद वक्र भी है। बी, एक सरल वक्र जो खुली वक्र भी है। सी, एक बंद वक्र जो सरल वक्र नहीं है। डी, एक खुली वक्र जो सरल वक्र नहीं है। अगर किसी वक्र के सिरे मिले होते हैं तो वह एक बंद वक्र होती है, अन्यथा वह एक खुली वक्र होती है। इसी तरह अगर कोई वक्र स्वयं को नहीं काटती तो वह एक सरल वक्र होती है। इस समझ के आधार पर हम एक सरल वक्र जो बंद वक्र भी है इस प्रकार बना सकते हैं। इसी के कुछ और उदाहरण इस प्रकार है। एक सरल वक्र जो खुली वक्र भी है इस प्रकार बनाई जा सकती है। इसके कुछ और उदाहरण इस प्रकार है। इसी तरह एक बंद वक्र जो सरल वक्र नहीं है इस प्रकार बनाई जा सकती है। इसके कुछ और उदाहरण इस प्रकार है। एक खुली वक्र जो सरल वक्र नहीं है इस प्रकार बनाई जा सकती है। इसके कुछ और उदाहरण इस प्रकार है। आज हमने देखे वक्र के उदाहरण। अगले वीडियो में देखेंगे वक्र से संबंधित कुछ मिथ्या धारणाएं।